साथियों नमस्कार गद्य सिक्षण स्रिंखला में आपका स्वागत है इस स्रिंखला के अंतरगत आज हम गजानन माधों मुक्तिबोध और उनका निबंध नए की जन्म कुंडली एक पर चर्चा करने जार हैं गजानन माधों मुक्तिबोध का यह निबंध नए की जन्म कुंडली एक एंसी आटी की कक्षाग्यारे की एचिक हिंदी की पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग एक में संकलित है निबंध से जुड़े महत्पूर्ण बिंदूओं पर प्रकास डालने के लिए विशेविशेशग के रूप में आज हमारे बीच डाक्टर केपी सिंग उपस्थित हैं डाक्टर केपी सिंग दिल्ली विश्विद्याले के आरभेट कालेज में भासा साहित सिक्षण के महत्पूर्ण अध्यता हैं उनसे बातचीत कर रहे हैं डाक्टर सूरज बहादूर थापा प्रफसर सुरज बहादूर थापा लखनों विश्वेद्याले में भासा साहित सिक्षण के प्रक्ष्यात अध्यापक है भासा साहित सिक्षण में उनकी गहरी रुचिय है आईए देखते हैं उनकी बातचीत नमस्कार आज हम गजानन माधव मुक्तिबोध की आलोचिनात्म कृति नय की जन्मकुंडली एक पर चर्चा करेंगे इस चर्चा के लिए हमारे बीच विशेविश्यसक के रूप में उपस्तित हैं डक्टर के पी सिंग डक्षर साहब आपका इस कारिकरम में स्वागत है इसक जाहूंगा कि आप मुक्तिबोध जी का एक सामान्य परिचे प्रस्तूत करें ताकि पाठ को सम्मिलने में सहूलियत हो मुक्तिबोध का जन्म श्योपूर ग्वालियर में हुआ था 1917 में मुक्तिबोध की शिक्षा दिक्षा मध्यप्रदेश में हुई थी 1953 में उन्होंने नागपूर विश्विद्याले से पुष्ट ग्रेजवेशन किया था और 1958 में दिग्विजय सिंग महा विद्याले राजनाध गाओं में प्राध्यापक नियुक्तिबोध ने महत्रपून काम किये और कई संस्थाओं में उन्होंने संपाधन का भी काम किया आलोचना का भी लेखन कारे किया मुक्तिबोध सुचना एवं प्रसारण मंत्राले तथा नया खून नामक पत्रिका में भी संपाधकिये के रूप में काम करते रहे मुक्तिबोध ने नया खून जो पत्रिका निकल रही थी उसमें जब संपाद की रूप में काम कर रहे थे तो उसका एक कालम हुआ करता था एक साहित्तिक की डायरी और उस साहित्तिक की डायरी कालम में वो टिपणियां लिखा करते थे और वे टिपणियां गैर साहित्तिक और साहित्तिक भी थी और कुछ सामाजिक विश्यों को ले करके भी लिखी जाती थी बाद में 1957, 58 और 60 में उंक्तिभोद ने वसुधा में कुछ लेख लिखे और ये कुल 13 लेख थे उन्होंने इन लेखों को इकठा करके श्रीकांत वर्मा जी को दिया और श्रीकांत वर्मा से उनको प्रकाशित करने के लिए निविदन किया श्रीकांत वर्मा ने 1964 में भारती ज्यानपीट प्रकाशन से इनको पुस्त का कार रूप में प्रकाशित करवाया और इसका नाम रखा एक साहित्तिक के डायरी और ये लेख नए की जन्म कुंडली उसी पुस्तक से लिया गया है यहाँ दो लेख हैं नए की जन्म कुंडली एक और नए की जन्म कुंडली दो और महत्वपुन ये है कि इस लेख में उन्होंने नए बदलते समाज और परवर्तित होते समाज की बाच्चित की है इसके अतिरिक्त उनकी महत्वपुन पुस्तकें समिच्छा की समस्याएं नए साहित का सौंदर्य शास्त कामायनी एक पुनर विचार चाद का मुह तेड़ा है भूरी भूरी खाक दूल विपात उनकी महत्वपुन पुस्तकें हैं 1980 में नेमी चंजैन ने मुक्तिबोध की रचनावली प्रकाशित की और उसमें उनके सभी लेख करीब करीब संकलित होकर के आ गये यह च्छा खंडों में है तो मुक्तिबोध का संपूर्ण कार्य यही रहा है और 1948 में महत्वपुन रूप से हम कहें तो 1948 में अग्ये ने जब तार सब तक निकाला तो उसमें एक कवी के रूप में मुक्तिबोध की कविताओं को भी शंकलित किया तो यह मुक्तिबोध के लिए एक साहितिक यात्रा थी और यह बड़ी बात थी कि मुक्तिबोध जैसे कवी को अग्ये नई कविता के रूप में इस्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं जबकि मुक्तिबोध उससे बिलकुल अलग विचारों की कवी थी जी डाक साब आपने बहुत बढ़िया एक इसारा किया कि नए समाज की निर्मान की एक जितना उन में थी और इस निबंध का सिर्सक भी है नए की जन्मकुंडली तो हमारे यहां जन्मकुंडली तो नवजात सिसु की होती है तो यहां नया कौन है और उसकी जन्मकुंडली कैसे बना रहे हैं मुक्ति बोध ने जिस तरह से इस निवंद में इस समस्या को या इस बात को उठाया है वह विचारनी है बात बिलकुल सही है कि कुंडली तो नए बच्चे की बनाई जाती है और उस कुंडली में उसके भविश्य की विभिन इस्थितियों का लोकन या अंक की है एक तो एक तरफ नया मनुष्य और दूसरी तरफ नया समाज हमें ध्यान रखना चाहिए कि 1947 के बाद जब देश में परिवर्तन हो रहा था और लोग गाउं से कस्बों में और कस्बा धीरे-धीरे नगरों में बदलता चला जा रहा था उस समय मनुष्य का प्रारूप भी बदल रहा था और एक मध्यवर्गी सामाजिक स्थितियों का निर्मान भी हो रहा था तो ऐसे में मनुष्य दो तरह का निर्मित हो रहा था एक नया मनुष्य और एक नया समाज तो यह जो जन्म कुंडली की बात कर रहे हैं मुक्तिबूर यह नए मनुष्य और नए समा हो और कैसा नया मनुष्य हो उस संदर्व को रखते हुए सामने वे नए जन्म कुंडली की बात कर रहे हैं बहुत संदर भी सुलेशन की है राक साब आपने इसमें एक वाक्य है कि पुराना तो बीत गया है नया आया है पुराना अब लोट कर आएगा नहीं पुराने का स्था महत्वपून यह है कि पुराना जो बीत गया है वह क्या प्रासंगिक था या उसकी आवश्यक्ता है और जो नया आ रहा है जिसकी आवश्यक्ता है जो वैज्ञानिक द्रष्टिकोंड लेकर के आ रहा है उसको मनुष्य अपनाए रहना भी चाहता है और पुराने को तो एक तरव से हम इस बात को यूँ भी दिखा सकते कि मुक्तज़ट मुक्त्वध का लिए दिखायी दे रहा है समाज का अंतरद्वध है दो तरह से हैं एक तिरफ वह मित्र है और मुक्तबोध है मित्र स्वैम मुक्तपोध ही वह मुक्तिबोध जो पुरातन पंथी परंपराओं के साथ जुड़े हुए हैं और मुक्तिबोध स्वयम अपने आप में उस नए बदलते समाज के लिए संघर्ष करता हुआ व्यक्ति दिख रहा है तो यहां पर पुराने का जो मोह है उसको त्यागना आवश्यकों दिखा और नए को स्थानापन करना है नए को लाना है पुराने के जगह पर और नए को इस्थापित करना है नए जिष्टिकोंड के साथ स्थापित करना है जहां एक व्यवस्थित समाज हो अच्छा ऐसा क्यों नहीं हो पाया मुझे लगता है कि ऐसा मुक्तिबोध ने इस निबं बाहर किया जाता है तो थोड़ा उस प्रक्रिया को और समझाते हुए इसको सपस्ट करिए मुक्तिबोध है पहली बात कि मुक्तिबोध जब कह रहे हैं कि पुराना जो है उससे मोभंग नहीं हो रहा है पुराने को मनुष्य अपनाए रहना चाहता है तो सबसे बड़ी बात है कि घर की स्थितिया और घर से जुड़ा हुआ जो परमपराओं का या रीती रिवाजों का एक प्रारूप है वह कैसे ना तूटे मुक्तिबोद ने अंत में कहा है कि हमें धर्म के अस्थान पर वैज्ञानिक दृष्टिकूण को इस्थापित करना चाहिए अर्थात मुक्तिबोद धर्म और विज्ञान दोनों को समानांतर रूप से लेकर के चलने की कोशिश इस निवंद में कर रहे हैं और उनकी जन्म कुंडली इसी रूप में बन रही है कि एक तरफ धर्म जो है वह अगर अप्रासंगिक हो रहा है तो उसे छोड़ देना चाहिए और विज्ञान जो नए रूप में आ रहा है नए इस्थितियों को ला रहा है नए समाज के निर्मान में अपनी एक भूमिका निभा रहा है उसे स्विकार करना चाहिए तो यह इस्थिति घर से सुरू होनी चाहिए सबसे पहले घर में हमारी वो परमपराएं जो बिलकुल अप्रासंगिक हो चुकी है जिनकी कोई आवश्यक्ता नहीं है जो किसी भी तरह से सामाजिक विकास में बाधक है उन परमपराओं को हमें छोड़ देना चाहिए और उस एक इसारह यह भी किया कि यह ब्यापक तोर पर समाज में इसलिए नहीं हो पा रहा है कि हमारे जो राजनीती है उसके पास समाज सुधार का कोई एजेंडा नहीं है विसे नहीं है तो इसको ब्यापक अस्तर पर कैसे समझा जाए रख साब देखिए यह चिंता एक तरह से प्रासंगिक भी है आज के राजनीतिक स्थितियों को देखते हुए उनके विचार भी प्रासंगिक होते नजर आ रहे हैं राजनीती अगर प्रोफेशन बन जाएगी तो समाज सुधार का कार्य कैसे होगा यह मुक्तिबोद ने चिंता जाहिर की है इसमें इसलि सौंदर की बात करते हुए कि सौंदर में अगर कोई रहस्य नहीं है तो यह एक चोख्टा मात्र है तो इसमें वो एक ब्यांग भी कर रहे हैं और नए के प्रती एक दिशा भी दे रहे हैं कि उधर खुलना चाहिए इसको इस पस्ट आप करेंगे तो बहुत अची बात होग जो फ्रेम है उसकी तरह है और सौंदर्य क्या है इस एक वाकिसे उन्होंने सौंदर्य की संपूर्ण परिभाशा कर दी है मतलब आंतरिक मनह इस ठिती में यदि आपके दया प्रेम सहानु भूति सोहार्द नहीं है तो वह सौंदर्य नहीं है और बाहर का आवरान वह तो द सौंदर्य का रूप कभी नहीं हो सकती सौंदर्य का प्रारूप निर्मित नहीं कर सकती है सौंदर्य वह है जो आंतरिक मनह इस्थिती से मनुष्य सामने दिखाने की कोशिश करता है और उसी सौंदर्य में महत्वपूर्ण बात ये कहते हैं कि सौंदर्य मनुष्य के आंतर सभ्राइब उसका चिंतन एक रहस्य थे बाहर में निकलता है तब तक तो रहस्य बना हुआ है जैसे ही बाहर आता है वैसे ही का जहूप ले रिता तो डक साब ये इस निबंद में ऐसा क्यों कहते हैं कि जो इतना परिवर्तन कामी इच्छा रखता है, समाज को नया बनाना चाहता है, वह पात्र अचानक ऐसा क्यों बोलता है कि मेरी जिन्दगी एक भूल का है, नक्सा है, ये भूल का नक्सा सांसारिक द्रिस्टी से है या स समाजिक परिवर्तन की इच्छा रखने वाली बहुत आदर्स द्रिस्टी से है, इसको जड़ा सपस्ट कर देंगे तो बहुत अचा है मनुष्य महत्वाकांची होता है और मुक्तिबोध जैसा मैंने आपको सुदू में कहा कि उनका आत्म संघर्ष दो पात्र है ना, एक मित्र है और एक वो स्वयम है तो जहां आत्म संघर्ष की स्थिती आती है, वहां यह विचार भी मन में आने लगता है कि मैं कहीं सामाजिक स्थितियों का अवलोकन करते हूँ या सामाज के संदर में सोचते सोचते, पीछे तो नहीं छोटता चला जा रहा हूँ और अन्य लोग जो व्यक्तिगत विचारों को लेकर के चल रहे हैं, कहीं वे आगे तो नहीं बढ़ते चले जा रहे हैं तो यहां पर उनको लगता है कि कहीं मैं भूल का नक्षा तो नहीं हो गया हूँ लेकिन मुहत्वपूर्ण यह है कि वहाँ पर वो नक्षे का जिक्र करते हैं इसका मतलब वह विद्यमान रहने वाली स्थितियों में मौजूद हैं वो भूले हुए व्यक्ति नहीं हैं तो मौजूद अपने को रखते हुए अपनी प्रासंगिक्ता को बनाते हुए वे कह रहे हैं कि मैं कहीं भूल का नक्षा तो नहीं है हाँ इसलिए उन्होंने भूल गलती जैसी कविता भी लिखी थी और भूल का मतलब यहां गलती से है कि सांसारिक लोग जो हैं संवाजिक परिवर्तन के काम को एक गलती ही देखते है बूल के रूप में देखते है पतलब मुक्ति बहुत ही संवाज को अपनी पार्खी निगाहों से उसके अंदर घुस करके देकर करके और समझते है यह जो नया समाज गठित होगा तो उसके लिए समाज को एक संदेश मिलना चाहिए, तो मुक्तिबोध इस पूरे अपने पार्ट में कैसा संदेश देना चाह रहे हैं, समाज को क्या बताना चाह रहे हैं, इसको जड़ा साफ करें और उनका पूरा लेखन समाज को समर्पित रहा है, और उन्होंने एक जगह कहा भी है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि समाज के प्रती समर्पित भावनाओं के कारण मुझे लोग उपेक्षित कर दें, लेकिन समस्या यहाँ पे है कि इसके बावजूद वो एक ऐसे समाज के प्रती अपना दिश्टी कोण रखते हैं जहाँ पे सभी को समान रूप से एक दिश्टी से देखने की कोशिश की जाए और ऐसा समाज जो विकास की संभावनाओं को लेकर के चल रहा हो, जहाँ एक अच्छे या स्वस्थ मनुश्य का निर्माण हो रहा हो, जहाँ मनुश्य ऐसे समाज को दिशा देने की कोशिश कर रहे हो और यह समाज वैज्ञानिक दिश्टी कोण लेकर के बन रहा हो, तो इस तरह के समाज को निर्मित करने की औधारना के रूप में नए की जन्म कुंडली या निबंध बड़ा महत्वपूं है, और हमें इसी दिश्टी कोण से इस को पढ़ना भी चाहिए क्योंकि मुक्तिबोध सुरू से अंत तक सामाजिक इस्थितियों पर बारीकी से चल्चा करते हुए इस निवंध को आखिर तक ले आते हैं रख साब मुक्तिबोध नया जोडना चाहते हैं लेकिन वो यह भी देख रहे हैं कि हमारे समाज में बड़ी घटना हो रही है संजुक्त परिवार के विघटन का तो इस नय की संधान में संजुक्त परिवार के विघटन की बात का क्या भूमिका उसकी होगी है देखे ये उनका सोचना मुक्तिबोर का बड़ा महत्वपूर्ण था, संग्यूक्त परिवार का विखटन आधुनिक इस्थितियों में एक बहुत बड़ी विडम बना थी, और एकल परिवारों का बनना, संग्यूक्त परिवार का टूटने का मतलब है कि सामाजिक इस्थिति को बनाए रखने का एक महत्वपूर्ण हिस्सा हुआ करता था और एकल परिवार में मनुष्य व्यक्तिवादी होता चला जा रहा था तो जो व्यक्तिवाद वाली अधारना थी जहां पर मनुष्य अकेला पड़ रहा था और वहीं पर विखराव की स्थिती भी बन रही थी य परिवार का परंपरा से एक जुड़ाओ है तो एक तरह से उस परंपरा के जो धनात्मक पक्छ है उसके प्रती उनके उनमें एक भाव दिखाई देता है लेकिन इसी के साथ वो उस जो मित्र भाव वाला पात्र जो द्वंदै की स्थित रही है उसमें आप बता रहे हैं कि जो दूसरा पात्र है वो भारती परंपरा का बिचित्त परिणाम है तो क्या ये एक तरह का मुक्तिबोध में अंतर विरोध है या वो कुछ और बताना चाह रहे हैं जो मित्र है वो प्रतिनिधित्व कर रहा है उस पुरातन पंथी परंपराओं का बिलकुर से और उस पुरातन पंथी परंपराओं में रहते हुए भी वो समाज से जुड़ने की कोशिश नहीं कर रहा है वो अपने व्यक्तित्व या यूं कहें कि अपने व्यक्तिगत विकास की द्रिष्टियों को देखने की कोशिश कर रहा है, मुक्तिबोर यहीं पर उससे विवाद करती हैं, कि नहीं, जहां पर तुम अकेले पढ़ जाओगे, वहां सामाजिक इस्थितियां तुम्हें उपेख्शित करेंगी, वहां पर तुम विखर्ते चले जाओगे, तुम अप परमपरा का बीचित्र परिणाव? परमपराएं बिखरती हैं, परमपराएं टूटती हैं, परमपराएं बदलती हैं, मुक्तिबोद यही बात सुरू से अंत तक कह रहे हैं कि इन परमपराओं को बदलते रहना क्या है और यह बदलाव आवश्यक है. यानि बीचित्रता वो साधरनतिया बहुत कठिन होती है, धुरू होती है, गूर होती है, लेकिन इसमें उन्होंने बहुत ही जैसे कोई कथा कहानी लिख रहे हैं, उस प्रवाह के साथ उन्होंने लिखा है, तो उनके उस भासाई और अभिव्यक्ति पक्च को जरा आप स्पष्ट करें. मुक्तिबोध मूलत दार्शनिक विचारधारा के व्यक्ति थे, दार्शनिक ही थे एक तरह से, और यहां निबंध हम सुरू से अन्त तक पढ़ें, तो निबंध का व्यात्मक है, आप उसको देखिए प्रतेक वाक के, एक कविता की पंक्तिक तरह दिखते हैं, और परस पर बात्चित करते हुए भी लगता है कि वे वार्तालाप भी करताओं में ही है, तो भाशा के अस्तर पर मुक्तिबोध अन्य जगहों पर जहां दार्शनिक विचारों की अविव्यक्ति करते हैं, वहां जटिल जरूद हो जाते हैं, लेकिन इस निबंध में वो इतने सरल हैं, इतने सहज हैं और इतने ढंग से अपनी बात कह गए हैं कि वह ग्राहे हो जाती है, बहुत बहुत धन्यवाद डग साब, आपने इतना सुंदर पाठ का विसलेशन किया, मुक्तिबोध की दुरूहता को इतनी सरलता पस्टता के साथ आपने रखा कि पाठ बिलकुल साफ हो जाता है, आपने बहुत अच्छा भी सिलेशन किया, इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जासा हो तो अपने साथी मित्रों से चर्चा करें, अपने गुर्जनों से संबाद स्थापित करें, साथियों, अब हमारा कारक्रम यहीं संपन्न होता है, आगले कारक्रम में हम किसी अन्य लेखक और उनकी रचना के साथ फिर प्रस्तुत होंगे, तब तक के लिए हमें अग्या दीजिए, नमस्कार झाल